नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Rajasthan. मैं हूँ आपके साथ संजय यादव। रात के आठ बज चुके हैं, वक्त हो चुका है आज के सबसे बड़ी बहस यानी News & Views का। पूरी दुनिया में कोरोना अपना कहर बरपा रहा है। कोरोना ने भारत को भी अपनी चपेट में ले लिया है। इंसानी जानों के अलावा कोरोना आर्थिक तौर पर भी कमर तोड़ रहा है। Rajasthan में होटल industry, ट्रैवल समेत कई ऐसे फील्ड हैं, क्षेत्र हैं जहाँ पर कोरोना का बुरा असर इस वक्त देखा जा रहा। कोरोना के डर से पर्यटकों ने मरुधरा से किनारा करना शुरू कर दिया है। सबसे ज्यादा प्रभाव होटल industry पर देखने को मिल रहा है, जिसके बुकिंग में 80% तक गिरावट हुई है। तो स्मारक, जंगल, शाही ट्रेन, हस्तशिल्प, ग्रामीण और धार्मिक पर्यटन पर भी बुरा असर पड़ा है। इसके अलावा उद्योग धंधों में भी भारी गिरावट दर्ज की जा चुकी है। फोर्टी के आकलन के मुताबिक कारोबार में करीब 50% की गिरावट यानी कमी आई है। इन्हीं तमाम मुद्दों पर आज चर्चा करेंगे कि आखिर अर्थव्यवस्था पर इतनी बड़ी चोट, उभरेंगे कैसे, इससे निकलेंगे कैसे, संभलेंगे कैसे और कैसे बचेंगे, इसी पर करेंगे चर्चा एक रिपोर्ट में।
कोरोना से पूरी दुनिया में हाहाकार है। हर तरफ कोरोना की दहशत। कोरोना ने लोगों और व्यवसाय को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। Rajasthan में कोरोना ने व्यवसाय पर कर्फ्यू लगा दिया है। Rajasthan में कोरोना के चलते अगले तीन महीने में एक लाख करोड़ का कारोबार प्रभावित होने की आशंका है। कोरोना से पर्यटन, होटल, हैंडीक्राफ्ट, इलेक्ट्रॉनिक्स, टेक्सटाइल, निर्माण सेक्टर, सर्विस industry समेत निवेश संसाधनों पर भारी असर पड़ा है। शेयर बाजार और कीमती धातुओं से भी निवेशक खिसक रहे हैं।
हमारा ये मानना है कि सरकार जिस प्रकार से सभी वर्गों का ध्यान देती है, व्यापारियों और यहाँ के जो छोटे व्यापारी हैं चाहे वो बड़े व्यापारी हैं, जिस प्रकार से इससे प्रभावित हुए हैं उनके लिए कुछ ध्यान दें और उनके ऊपर जो ट्रेडर्स के ऊपर जो बिजनेस लोन्स हैं उनको कम से कम दो या तीन महीने के लिए उसकी छूट दी जाए।
प्रदेश के कारोबारी संगठन इन दिनों गहन मंथन में है। प्रदेश के MSME Sector की सबसे बड़ी संस्था Federation of Rajasthan Trade and Industry ने प्रदेश में आगामी तीन महीने में पचास फीसदी कारोबार में कमी होने की आशंका जताई है। फोर्टी ने PM Modi को पत्र लिखकर कोरोना से पड़े आर्थिक असर से निपटने की मांग की है कि आगामी तीन महीने में बैंक ब्याज दर सरकार चुकाए, साथ ही Emi स्थगित करें। वहीं CM Gehlot को पत्र लिखकर UD Tax और स्थानीय टैक्स माफ करने की मांग की है।
अमेरिका ने जब से इमरजेंसी डिक्लेयर करी है, बहुत ज़्यादा चिंता का विषय हो गया है और सारा व्यापार जो है वो बहुत ही मतलब ऐसे लग रहा है कि पता नहीं कल क्या होगा। तो व्यापारियों में आम आम जन में बहुत ज़्यादा इसकी चिंताएँ और टेंशन हो रखी है।
तो कोरोना ने पर्यटन व्यवसाय को भी पूरी तरह खत्म कर दिया है। कोरोना की दहशत से 15 से 20 फ़ीसदी तक बुकिंग गिर गई है, जिससे पर्यटन उद्योग चरमरा गया है। गुलजार रहने वाले प्रदेश के पर्यटन स्थलों में सन्नाटा पसरा है।
पहले तो एक तो काफ़ी कैंसिलेशन हो गई, जितने भी बड़े बड़े फेयर्स थे, ज्वेलरी फेयर्स थे, जिसमें यहाँ से लोग बाहर ट्रेवल करते थे, उससे काफ़ी नुकसान है जिनकी उनकी बुकिंग से वो कैंसिल हुआ।
सारे के सारे इफेक्टेड हो गए इससे। और अब जो क्लाइंट यहाँ मूव कर रहा है अभी, जो इंडिया में है, जो Rajasthan में है आज की तारीख में, वो भी दो दिन के अंदर सारे मूव करके दिल्ली के थ्रू सारे बाहर निकल जाएंगे या बॉम्बे के थ्रू सारे आउट हो जाएंगे।
कोरोना के कहर से राजधानी जयपुर की पर्यटन उद्योग की रीढ़ कहे जाने वाले हाथी उत्सव, गणगौर और राजस्थान दिवस जैसे समारोह भी रद्द करने पड़े हैं। अंकित तिवारी के साथ दामोदर प्रसाद, जी मीडिया, जयपुर।
Rajasthan को सबसे ज्यादा अगर इनकम कहीं से होता था, आर्थिक सहयोग या कहा जाए कि आर्थिक इनकम अगर कहीं से होती थी तो पर्यटन व्यवसाय को लेकर होती थी, इसके साथ व्यापार यहां पर चलता था। लेकिन आप सोचिए, 8000 होटल हैं इस वक्त जयपुर में, 5 स्टार से लेकर 7 स्टार से, 7 स्टार नहीं 3 स्टार से लेकर दूसरे, लेकिन 8000 में से जो बुकिंग्स है वो 80% कम हो गई सिर्फ जयपुर के बाद, बाकी पूरे Rajasthan की छोड़ दीजिए। समझिए कितना बड़ा नुकसान कर गया है कोरोना वायरस, और अभी भी लगातार इससे संक्रमण का खतरा जैसे बढ़ता जा रहा है, लोग दूर भागते ही जा रहे हैं। चर्चा करेंगे कैसे इससे संभलेंगे, कैसे इससे निकला जा सके, कैसे एक बार फिर से अर्थव्यवस्था को मजबूत किया जाए, और मेडिकली पॉइंट पर भी हम समझने की कोशिश करेंगे कि जो यहां पर आ रहे हैं पर्यटक या फिर जो लोग हैं वो किस तरीके से अपने आप को संभालें। हमारे साथ हमारे सभी मेहमान जुड़ गए, एक एक करके परिचय करवाते हैं, उसके बाद चलेंगे सीधे सवालों पर। पंकज घिया साहब आर्थिक मामलों के जानकार हैं, जयपुर स्टूडियो में मौजूद है। राजेंद्र सिंह अध्यक्ष हैं ऑल इंडिया गाइड एसोसिएशन से जुड़े हुए हैं और मेरे साथ इस वक्त मौजूद है अध्यक्ष हैं जयपुर स्टूडियो में डॉक्टर संजीव बंसल साहब हैं, वरिष्ठ चिकित्सक हैं, नोएडा स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। आप तीनों लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं आऊंगा पंकज घिया साहब आपके पास। लगभग अभी मैं रिसर्च कर रहा था, लगभग 2000 करोड़ का नुकसान कुछ हफ्तों के भीतर Rajasthan में, महज Rajasthan में हो चुका है। भारत की बात करें तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा यह आंकड़ा होगा, कितना बड़ा यह नंबर फिगर होगा। कैसे संभलेंगे, क्योंकि अभी तक ना इसका कोई एंटीडोट बना है, कोई वैक्सीन नहीं बनी है, अभी तक कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कोरोना को रोके कैसे, और ऊपर से ये इतना बड़ा नुकसान।
देखिए
जी।
देखिए, मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि जो नुकसान की आप बात कर रहे हैं वो 2000 करोड़ नहीं बल्कि उससे बहुत ज़्यादा का नुकसान है।
हम्म। बिल्कुल।
आपको ये समझना पड़ेगा कि 2000 करोड़ का जो आकलन है वो बहुत कम आकलन है, क्योंकि अभी खाली अभी के लिए नहीं, अगले तीन महीने के लिए सारा व्यवसाय ठप हो चुका है।
हम्म। हम्म।
आने वाले लोगों ने अपना प्रोग्राम चेंज कर दिया है।
हम्म।
आर्थिक स्थिति की देखें या हम व्यापार उद्योग की स्थिति को देखें तो उसमें ऑलरेडी ऑर्डर्स के कैंसिलेशन आ रहे हैं। हर तरीके का माल मूवमेंट, हर तरीके का चीज उसमें हिट हो रही है। अगर आपका माल नहीं बिकेगा, आपके मॉल बंद हो जाएंगे, पिक्चर हॉल बंद हो जाएंगे, कुछ शहरों में तो दुकानें तक बंद हो गई, तो आप ये मान के चलिए कि बिजनेस की क्या हालत होगी।
हम्म।
और उसके ऊपर आज गवर्नमेंट से कोई सपोर्ट नहीं है बिजनेस कम्युनिटी पे।
हम्म।
गवर्नमेंट को उस बिजनेस कम्युनिटी को सपोर्ट देना चाहिए, लोन्स की इंस्टॉलमेंट्स डेफर की जानी चाहिए, टैक्स के जो फाइलिंग की डेट्स है, जो 31 मार्च के पहले अगर टैक्स की फाइलिंग की डेट्स हैं उनको आगे करना चाहिए। आज हम जीएसटी की बात करते हैं तो जीएसटी में नोटिस दिए जा रहे हैं, कंटिन्यूअस मनी डिपॉजिट का प्रेशर बनाया जा रहा है, रिकवरी का प्रेशर बनाया जा रहा है।
हम्म।
उनको एक समझना चाहिए कि आज ऐसी त्रासदी आ गई है कि व्यापार अपने ऐसी स्थिति में आ गया है कि उसके समझ में नहीं आ रहा कि वो सर्वाइव कैसे करे।
हम्म। हम्म।
हम आज ये मानते हैं कि 2020 का फर्स्ट हाफ तो व्यापार के हिसाब से पूरा खराब हो चुका है, और फर्स्ट हाफ खराब होने का मतलब है एक व्यापार के लिए छह महीने में उसका कमाई तो दूर, उसको लॉसेज लग रहे हैं, जो उसके फिक्स्ड खर्चे हैं उनका भी कोई रिकवरी नहीं हो पा रही है।
खराब हो चुका है। हम्म हम्म हम्म।
आज हम पिक्चर हॉल, मॉल, दुकान की बात करते हैं, होटल industry की बात करते हैं, उनके जो रेंट हैं, उनके जो सैलरी है, उसमें कोई सरकार की तरफ से सपोर्ट नहीं आया है।
हम्म।
तो ये चीज ऐसी है जहां पर सरकार को प्रोएक्टिव होके खाली मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं, आपको व्यापार उद्योग को भी संभालना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
अगर व्यापार उद्योग को नहीं संभाला तो आप ये मानकर चलिए कि छह महीने बाद जब आप को, को, कोरोना से निजात पाएंगे तो व्यापार उद्योग सर्वाइव करने लायक स्थिति में नहीं रहेगा, बैंकरप्ट हो, हो चुके होंगे व्यापारी और दुकानदार और उद्योगपति।
हम्म। मुश्किल हालात में पहुंच जाएंगे। बिल्कुल सही सर, दोबारा मैं आपके पास आ जाऊंगा, थोड़ी थोड़ी जानकारी सबसे लेते हैं। बिल्कुल सर, वापस आऊंगा। राजेंद्र सिंह जी, मैं आपके पास आ रहा हूं। आप तो भाई ऑल इंडिया गाइड एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं और Rajasthan का सबसे बड़ा जो रेवेन्यू सेक्टर इसी से जुड़ा हुआ है। ये कैसे स्थिति संभलेगी, क्योंकि स्थिति लगातार खराब हो जा रही। होटल ठप हो चुके हैं, आप लोगों का कारोबार ठप हो चुका है, टूरिज्म सेक्टर खत्म हो चुका है, ना के बराबर है। और कहा जाए कि बाहर के लोग आने से डर रहे, इवन भारत के लोग आने से डर रहे हैं। हर एक चीज पर तो इसका असर सीधे Rajasthan पर पड़ रहा है। कैसे संभव होगा इसको संभालना अब?
देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि Rajasthan के लिए पर्यटन पर्यटन एक बहुत बड़ा उद्योग है और ये जो कोरोना की जो फैल रहा है धीरे धीरे यूरोप में, उसका सीधा असर Rajasthan के पर्यटक पर्यटन उद्योग पर बहुत तेज़ी से पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
अभी तो ये शुरुआत है, जहाँ तक गवर्नमेंट ने एएसआई मॉन्यूमेंट एएसआई डायरेक्टर ने जो गाइडलाइंस जारी की है, एडवाइजरी जारी की है कि ज़्यादातर 31 मार्च तक सारे पर्यटक स्थल इन्होंने बंद कर दिए हैं।
हम्म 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 हम्म
होटल्स में 10 परसेंट की अवेलेबिलिटी है। तो ये सब चीज़ें देर सवेर इतना बड़ा नुकसान करने वाली है कि हमें पता नहीं कि कितना नुकसान होगा।
हम्म
तो ये आकलन जो अपन कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ है कि पर्यटक उद्योग सबसे ज़्यादा रोज़गार पैदा करने वाला उद्योग है Rajasthan के संदर्भ में, क्योंकि अगर एक पर्यटक, चाहे वो विदेशी हो चाहे देसी हो, जब घर से बाहर निकलता है तो लगभग तीस लोगों को रोज़गार मिलता है, चाहे उसमें गाइड्स हों, होटेलियर हों, टैक्सी ड्राइवर्स हों, हॉकर्स हों, रिक्शा पुलर्स हों, इवन रेस्टोरेंट ओनर्स हों, वेटर्स हों।
बिल्कुल। हम्म हम्म
तो ये बहुत बड़ा उद्योग का साधन था, साधन है और रहेगा भी। पर अभी तक इसकी ये जो काले बादल मंडराए हैं पर्यटन पे, इसका भविष्य क्या होने वाला है हमें इसके बारे में कोई भी कुछ भी हम आकलन नहीं कर सकते।
हम्म हम्म
और बड़ी बड़ी विडंबना ये है कि सारा जो सेक्टर है ये टुकड़ों में बटा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
जैसे आपने अभी खबर बताई कि होटल industry वाले बेल आउट मांग रहे हैं, एयरलाइंस वाले बेल आउट मांग रहे हैं, पर हमारे यहाँ से कई छोटे छोटे लोग हैं जो पर्यटन से जुड़े हुए हैं, उनके घर कैसे चलेंगे अगले छः महीने तक, ये एक बहुत ही सोचनीय विषय है।
हम्म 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 बिल्कुल सही आपने कहा डॉक्टर साहब, मैं आप, आपके पास आ रहा हूँ। मैंने तो मुझे मैंने अब तक नहीं देखा था ऐसी कोई महामारी जिससे पूरा वर्ल्ड लॉकडाउन हो जाए।
तो मैं तो सरकार से ये डिमांड करूंगा कि जब
भाई ग्लोबलाइजेशन का असर ये हुआ था कि दुनिया एक दूसरे से कनेक्ट हो गई, लेकिन बीमारी के माध्यम से दुनिया एक दूसरे से इफेक्टेड हो जाए और इतना बड़ा असर हो कि एयरपोर्ट से लेकर और ढाणियों तक में जो चीजें होती उसको बंद करना पड़ जाए, ये वाकई में कैसे निकलेंगे लोग इस बीमारी से?
सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि सबसे पहले बिजनेस से भी ऊपर हमारी लाइफ है, ज़िंदगी है।
हम्म हम्म
हमें सबकी ज़िंदगी के बारे में सोचना है और इस टाइम सबसे इम्पॉर्टेंट काम है कि प्रिवेंशन।
हम्म हम्म
अगर हम इस बीमारी को रोक सकते हैं फेज़ थ्री में आने के, तो हम बहुत बड़ी अचीवमेंट कर जाएंगे।
हम्म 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 हम्म
बिजनेस तो चलते रहेंगे, लॉस एंड प्रॉफिट होता रहेगा।
हम्म
पर जैसे Rajasthan की बात है, वहाँ जहाँ टेम्परेचर थर्टी डिग्री क्रॉस हुआ, वहाँ पे ये कीटाणु नहीं जिंदा रह सकता, ये कीटाणु कम हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
और मैं सभी से ये अपील करूँगा कि भीड़ भाड़ के इलाके में जहाँ आप जाते हैं, कोशिश करें ना जाएं, अपने मास्क लगा के रखें और हाथ को धोएं, कम से कम आधे घंटे में 20 मिनट में एक बार हाथ को धोएं, नहीं तो सैनिटाइज़र से आप करें।
हम्म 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 हम्म
फिर जब आप रात को सोते हैं, मतलब आपका बिजनेस ऐसा है कि आपको पब्लिक से मिलना पड़ता है, तो नहा धो के बिल्कुल नए कपड़े पहन के, जो आपने धुले हुए कपड़े पहन के फिर आप सोएं।
हम्म हम्म।
अपने मोबाइल को सैनिटाइज़ करें, अपनी घड़ी को सैनिटाइज़ करें और अपने जो भी आप इक्विपमेंट्स वगैरह अपने साथ में रखते हैं उनको सैनिटाइज़ करें, क्योंकि घर में ये कीटाणु ना आए।
हम्म। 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 हम्म।
कोरोना वायरस एक या दो दिन आपके सरफेस पे ज़िंदा रह सकता है।
नहीं, अभी कई खबर मैंने पढ़ी कि दरअसल अब तक देखिए एयरपोर्ट वगैरह पे जो एक तरह से एलिट क्लास होता है जो आता जाता है या फिर महानगरों में रहता है, अभी मैंने खबर पढ़ी कि दरअसल ये मजदूरों तक अगर मूव करता है उस हालात में Rajasthan तो आप जानते हैं कि कितना समृद्ध है, गांव ढाड़ियों में बसने वाला पूरा प्रदेश है, तो ये जो सेकंड फेज की बात कही जा रही है इससे क्या यह सच है? क्या सेकंड फेज, फेज थोड़ा डेंजरस ज्यादा है और कैसे बचेंगे हम?
सेकेंड फेज़ में बिल्कुल ठीक बात है आपकी, इट इज़ डेंजरस, पर अगर हमने एक महीना लड़ाई लड़ ली, अपने आप को घरों में रख लिया कोशिश करके, अब बिजनेस वगैरह जो भी है ठीक है, जो प्रॉब्लम है वो तो है ही बिजनेस सेक्टर में, तो आई थिंक सेकेंड फेज़ में हम जीत जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
और 15-20 दिन की बात है, मतलब एक महीने की बात समझो, एक महीने में ये धीरे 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 ख़त्म हो जाएगा।
हम्म।
अदरवाइज़ ये तो पेंडेमिक घोषित कर दिया है डब्ल्यू एच ओ ने, तो ये ऑल ओवर वर्ल्ड है।
हम्म।
कम से कम इंडिया, जो नॉर्दर्न इंडिया है जहाँ पे ठंड नहीं पड़ती, गर्मियों में बहुत लुएँ चलती हैं, काफ़ी कुछ सुधार आएगा,
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही आपने कहा, यानी थोड़ी अब सावधानी हम बरते तो एक महीने बाद हमें राहत मिल सकती है, ये संभावना जताएं खासकर Rajasthan को लेकर, टेम्परेचर अपने आप बढ़ जाता है।
अपना बढ़ जाता है।
पंकज घिया जी, क्या उम्मीद है? क्योंकि हम तो, हम सब तो यही आकलन कर रहे हैं कि भाई जब तक वैक्सीन इसकी नहीं बन जाती है तब तक दिक्कत है, यानी पांच सात महीना तो अमूमन इसका असर रहेगा जैसे दूसरी बीमारियां आती हैं। लेकिन डॉक्टर साहब बोल रहे हैं कि Rajasthan के लिए थोड़ी राहत बड़ी खबर यह है, देखिए वायरस खत्म होगा जैसे होगा, लेकिन अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो चीजें नॉर्मल हो जाएंगी। क्या यह मान लें कि इसके बाद एक आध महीने के बाद व्यापार अगर फिर से जोर पकड़ना चाहे तो पकड़ सकता है, अगर वायरस कमजोर होता है तो?
नहीं, देखिए ये बात तो निर्विवाद है कि अगर वायरस कमज़ोर होता है और बाकी सब जगह भी उसका इफेक्ट कम होता जाता है तो व्यापार धीरे धीरे वापस नॉर्मल स्थिति में आएगा, लेकिन उसमें टाइम लगेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्वेश्चन खाली ये है कि क्या सरकार को इस समय जैसे प्रोएक्टिव होकर प्रिवेंशन कर रही है, उसके साथ उसको बिजनेस और इंडस्ट्री को भी सपोर्ट करना चाहिए कि नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज अगर बिजनेस industry को वो सपोर्ट करे, उनकी जो इंस्टॉलमेंट्स है उनको डेफर कर दे दो महीने के लिए, उनसे इंटरेस्ट लेती रहे, लेकिन कम से कम क्योंकि उनके पास आज व्यापार नहीं है तो उनकी जो इंटरेस्ट है, इंस्टॉलमेंट्स है, उनको डेफर कर दे।
हम्म। हम्म।
जो टैक्स के पेमेंट्स है या टैक्स की फाइलिंग डेट्स है उनको डेफर कर दे।
हम्म।
आज आपने कोर्ट्स में देखा, कोर्ट ने रेस्ट्रिक्शन किया, एक बहुत ही स्वागत योग्य कदम कि उन्होंने रेस्ट्रिक्ट कर दिया कि लिमिटेड केसेस ही और अर्जेंट केसेस लेंगे, लेकिन साथ साथ जो टैक्स डिपार्टमेंट है या जो अदर डिपार्टमेंट्स हैं उनमें भी ये रेस्ट्रिक्शन आना चाहिए कि जो रिकवरी ड्राइव है या जो प्रेशर है Trade एंड इंडस्ट्री पे, वो आप अभी दो महीने के लिए वो भी डेफर कर दीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इससे क्या होगा कि सरकार की तरफ से एक अच्छा मैसेज जाएगा और इंडस्ट्री को टेक आपको एक रिलीफ मिलेगा।
हम्म हम्म। नहीं सर, बात तो मैसेज की नहीं है, बात यह है कि रेवेन्यू जब सरकार के पास खुद ही नहीं आएगा तो सरकार ये सब करेगी कैसे?
अदरवाइज हो क्या रहा है,
जब पैसा आएगा नहीं तो ये सब कर कैसे पाएगी? और यही तो सबसे बड़ा सवाल है कि इस रोटेशन प्रक्रिया को कैसे मेंटेन किया जाएगा।
देखिए रेवेन्यू सरकार के पास, रेवेन्यू रेवेन्यू तो सरकार के पास आ ही रही है,
हाँ।
रेवेन्यू तो सरकार के पास आ ही रही है। अगर व्यापारी के पास व्यापार ही नहीं रहेगा तो रेवेन्यू कहाँ से आएगी?
हम्म।
अगर व्यापारी जिंदा रहेगा, व्यापार जिंदा रहेगा, तभी रेवेन्यू दे पाएगा वो।
हम्म।
तो वो रेवेन्यू अगर एक महीने के लिए सरकार डेफर कर ले, व्यापारी बहुत छोटा इंसान होता है, उसके पास सोर्स बड़े लिमिटेड है, सरकार के पास सोर्स अनलिमिटेड है।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
तो वो अगर एक महीने बाद सरकार, रेवेन्यू तो आना ही है, सरकार के पास आना है, उसको एक महीने के लिए एक इंटरिम, जैसे अपन स्टिमुलस कहते हैं, आज अमेरिका की अपन बात करते हैं, वहां पे भी सरकार ने छोटे व्यापारियों को रिलीफ दिया है, उन्होंने टैक्स को डेफर किया है।
हम्म। हम्म हम्म।
हम खत्म करने की या छूट की मांग नहीं कर रहे, हम सजेशन ये देना चाहते हैं कि एक स्टिमुलस दिया जाए, एक सपोर्ट फैक्टर दिया जाए।
हम्म हम्म हम्म। हाँ मतलब सपोर्ट दिया जाए, सहयोग किया जाए ऐसे वर्स्ट कंडीशन में कि भाई
रेवेन्यू तो सरकार के पास आएगा ही। आपको ये भी समझना पड़ेगा।
हाँ मतलब समझा, ये समझ गए कि मतलब सपोर्ट किया जाए ताकि चीजें रोटेट होती रहे। ठीक है, इनकम ना हो, बहुत सारी चीजें ना रोटेट हो, लेकिन कम से कम खत्म ना हो। राजेंद्र सिंह जी, ये संभव है क्या? किसी भी सेक्टर के लिए सरकार का इस तरीके से सहयोग करने की जो मांग है, सरकार कर पाएगी?
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए, सरकार जो पर अभी हम पर्यटन से जुड़े हुए लोग हैं, पर इस बात की तो हम भी समाज का हिस्सा हैं, तो हम भी मानते हैं कि सरकार जो आज काम कर रही है for the betterment of society कर रही है, पर इसका जो देर सवेर पर्यटक पे, पर्यटन पे और दूसरे जो काम धंधे हैं उस पर तो फ़र्क पड़ेगा ही।
हम्म। हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अब ये हमारे वित्त मंत्री, राज्य सरकार और केंद्र सरकार को तय करना है कि जो अफेक्टेड लोग हैं उनको कैसे, क्योंकि आज जो सर्विस सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं उनकी तो तनख्वाहें वैसी की वैसी चल रही है।
हम्म। हम्म हम्म
आपने बहुत अच्छा काम कर रही है सरकार की, रोकने का काम कर रही है, पर जो जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है वो वैसे नहीं मरेगा तो वह आर्थिक तौर से मर जाएगा अगर ये लंबा चल गया तो।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सरकार के लिए ही, सरकार ही अपने स्तर पे सोचे और कुछ ना कुछ ऐसा करे तो ताकि कि वो कोरोना से तो बचे, वैसे भी बचे, बचा रहे।
हम्म।
तो हम तो ये चाहते हैं कि सरकार इस पे कुछ विशेष कदम उठाए।
भाई सरकार के ऊपर तो बहुत सारी जिम्मेदारी है, सही कहा आपने डॉक्टर साहब, सरकार के ऊपर तो बहुत जिम्मेदारी। देखिए कोरोना से भी आपको बचाना है, आपके सेक्टर्स को बचाने हैं, उद्योगों को बचाना है, टूरिज्म को बचाना है, Rajasthan की पहचान को बचाना है। बीमारी आती है, जब तबाही लेकर आती है तो बहुत सारी चीजें खत्म हो जाती हैं।
आज मुझे लगता है तारीफ करनी होगी मुख्यमंत्री की, उन्होंने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, सभी दलों के नेताओं से आग्रह किया कि आप लोग जागरूक करिए, जितने महंत हैं, जितने दूसरे धर्मों के लोग हैं, प्रमुख हैं, उन सभी को बुलाया गया था और साथ ही साथ व्यापार सेक्टर, मेडिकल सेक्टर सभी को इनवाइट करके बार बार वो आग्रह कर रहे हैं कि भाई कि जो भी संभव हो सकता है आप लोग अपनी तरफ से मदद करिए और इसमें सरकार और किसी और से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन के अलावा अपनी तरफ से एक, एक कहा जाए कि अभियान चलाइए ताकि लोग एक दूसरे का सहयोग करके बच सके।
मैं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मेरा मेरी सोच ये है कि जो बिजनेसमैन है, पर्यटन वाले हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट के, उनको इस टाइम सरकार को मदद करनी चाहिए, किसी भी रूप में कर पाए। इस टाइम नहीं देखना चाहिए कि भाई बिजनेस चल रहा है नहीं चल रहा, सरकार उनकी मदद क्यों नहीं करेगी, बिल्कुल करेगी सरकार मदद। और इनको मेन चीज जो है, अगर सब लोग इस लाइन में जुड़ जाएं अपने बिजनेस के अलावा ये काम करें, अगर बिजनेस नहीं है तो कम से कम अवेयरनेस के लिए कैंप्स लगाएं, लोगों को हेल्प करें, जो पढ़े लिखे लोग हैं वो आगे बढ़ चढ़ के लोगों की हेल्प करें। जैसे आपने बताया कि गांव है, ऐसे मजदूर लोग हैं, तो उनको हेल्प करें, आर्थिक रूप से भी हेल्प करें और सैनिटाइजेशन के एजुकेशन दे वो, और उनको जैसे नैपकिन है, जैसे मास्क है और ये सब चीज़ें हैं, जहाँ पे अगर मतलब भीड़ भाड़ा इलाका है तो वहाँ जाके एजुकेट करेगी भाई तुम लोग ऐसे क्यों बैठे हो, कम से कम अपने आप को बचाओ। तो उसमें ये है कि एक घरेलू तरीका है मास्क बनाने का, उसके अंदर जैसे ये कपड़ा है, ये कपड़े को सिर्फ ये दो लास्टिक है और इसको सी दिया गया है और लास्टिक के अंदर गांठ बांध दी गई और उसको हम अगर चेहरे पे ढकते हैं तो ये पहन सकते हैं।
तो ऐसे पहन सकते
तो मास्क की आज की तारीख में बहुत तंगी है और वो जो मास्क है ये बार बार धो सकते हो आप, उसको सुखा सकते हो, दोबारा यूज कर सकते हो, क्योंकि कोरोना वायरस एक बड़ा वायरस है, उसके लिए एन नाइन्टी फाइव मास्क की जरूरत नहीं है, क्योंकि बड़ा वायरस है वो। ये जो हमारा मास्क है ये वाला, ये भी रोक देगा, कपड़े का मास्क भी रोक देगा। तो ये घरेलू मास्क बना के वो लोग डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। एक वीडियो मैंने देखा था जिसमें सरदार लोग,
एक बार आप दोबारा दिखाइए इसको पूरी तरीके से, हमने स्क्रीन फुल कर दी, आपको पूरा दिखा रहे हैं, एक बार दोबारा दिखाइए ताकि लोग किस तरीके से अपने आप को बचा सके, मास्क बना सके।
ये वाला मास्क एक सूती कपड़ा है कॉटन का, इसके अंदर कुछ नहीं करा, चारों तरफ सिलाई लगा के इसके अंदर लास्टिक जो दिया हुआ है, ये बहुत सस्ता बनता है, मेरे हिसाब से ये करीब सात छः सात रुपए के अंदर रिटेल प्राइस में जो खरीदा हुआ सामान है उसमें बन जाता और घर में औरतें सब सिलाई जानती हैं।
बन जाएगा।
इसको ट्रिपल प्लाई देनी है आपको, इसको ऐसे ये ट्रिपल प्लाई देनी है, प्लाई देते ही फिर ये आपका यूं हो जाएगा, फिर आप इसको
पहन लीजिए,
ऐसे करके कवर कर लीजिए।
तो ये एक बहुत आसान तरीका है मेरे हिसाब से।
हाँ। अच्छा, एक और लोगों के दिमाग में डाउट था कि भाई तीन चार घंटे के बाद या पाँच छह घंटे के बाद मास्क जो खुद दूषित हो जाता है, तो जैसे आपने कहा कि धो सकते हैं, हर रोज धो के इस्तेमाल कर सकते हैं गाँव ढाणियों में।
धो के आप जेब में दो तीन मास्क रख लो, चेंज कर लो और ये वाला फेंकना पड़ेगा।
हाँ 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 हाँ, बिल्कुल सही आपने कहा। तो कुल मिलाकर ये देखिए बचाव का तरीका है, लेकिन फिलहाल तो ये सोचना होगा कि वायरस को हम रोके कैसे और अर्थव्यवस्था को भी पटरी पर उतरने से, पटरी से उतरने से बच।
सबको मिलजुल के काम करना।
हम्म, हम्म। पंकज घिया साहब, मैं आखिरी आखिरी कमेंट आपसे दस सेकंड में चाहूंगा। क्या लगता है कब तक पूरी संभावना दिखाई दे रही स्थिति की नियंत्रण में हो जाएगी, या वाकई में उस आकलन उसका हम नहीं कर पा रहे कि कितना बड़ा नुकसान होने जा रहा है इससे?
देखिए, हमारा मानना यह है कि 15 अप्रैल तक, क्योंकि गर्मी अपने परवान पे आ जाएगी और 15 अप्रैल तक हम ये मानते हैं कि कोरोना वायरस का प्रकोप यहाँ पे काफ़ी कम हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
आपने अभी देखा कि चाइना में उसको काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया है, चाइना में नए डिटेक्शन और नए इन्फेक्शंस नहीं हो रहे हैं।
हम्म हम्म
हम भी मानते हैं इंडिया में जिस तरीके से सरकार ने प्रोएक्टिव कदम लिए हैं और इसका प्रिवेंशन के लिए जो गाइडलाइंस दिए हैं उससे ये कंट्रोल होएगा, 15 अप्रैल तक आना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन इसका Trade एंड industry पे सपोर्ट, क्योंकि अगर 15 अप्रैल तक भी ये कंट्रोल होता है तो Trade industry जून तक रिकवर नहीं कर पाएगी।
हम्म
तो आप ये मानकर चलिए Trade एंड industry पे तो इसका इफेक्ट अगले जून जुलाई तक रहेगा।
पड़ सकता है। और शेयर बाजार की स्थिति आप देख सकते हैं, आर्थिक तौर पर पूरा विश्व इस वक्त परेशान हो चुका है।
लेकिन उम्मीद पूरी ये है।
ठीक है, माफ करिएगा सर, समय खत्म हो गया है। आप सभी का शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, चर्चा में वक्त देने के लिए, समय देने के लिए। लेकिन यह है कि व्यापार बिजनेस को संभालना भी एक बहुत बड़ी चुनौती सरकारों के लिए, व्यापारियों के लिए, सबके लिए बनी हुई है। आप देखिए शेयर मार्केट से लेकर छोटे व्यापारी तक इससे प्रभावित हो रहे हैं, क्योंकि जब लोग जाएंगे नहीं खरीदना तो फिर स्थिति कैसे सुधरेगी। लेकिन बात यह है कि कितना जल्दी इस पर नियंत्रण किया जाए, सरकारें क्या कर सकती हैं, व्यापारियों को कैसे सहयोग देना है, सबको एक साथ मिलकर आना होगा ताकि इस संक्रमण से बचा जा सके, लड़ा जा सके, रोका जा सके, लोगों को जागरूक किया जा सके और कम वक्त में फिर से अपने आप को खड़ा किया जा सके। यह सीखना होगा। फिलहाल चर्चा में।